स्वागत करते हैं आप सभी का अपने YouTube channel study our life में। तो फ्रेंड्स, अभी आपका BSSC CGL PT exam के लिए प्लेटफॉर्म के वॉल्यूम थ्री के बुक से जो है आपका प्रैक्टिस सेट चल रहा है। तो आज इस वीडियो में हम करेंगे प्रैक्टिस सेट नंबर सेवन को, और साथ में इसका Pdf आपको हमारे Telegram channel पर मिल जाएगा। इसका link आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, Telegram channel को आप लोग ज्वाइन कर ले। साथ में एक वीडियो का आपका playlist भी बना हुआ है, तो playlist भी आप लोग जाके सारा वीडियो को अभी तक नहीं देखे हैं जो लोग जाके देख लीजिए। और चलिए शुरू करते हैं वीडियो को बिना देर किए हुए। देखिए, पहला प्रश्न आपका क्या कह रहा है, एडवोकेट जनरल, एडवोकेट जनरल मतलब महाधिवक्ता के पद का उल्लेख संविधान के कौन से अनुच्छेद में किया गया है? तो भारतीय संविधान का अनुच्छेद एक सौ पैंसठ के अंतर्गत राज्यपाल द्वारा महाधिवक्ता यानी कि एडवोकेट जनरल की नियुक्ति की जाती है। एक सौ पैंसठ आर्टिकल करेक्ट आंसर है, ठीक है। महाधिवक्ता जो होता है वो राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत अपना पद धारण करता है, राज्यपाल राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत। और महाधिवक्ता राज्य का सर्वोच्च विधि अधिकारी भी होता है और यह उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की अर्हता रखता है। मतलब जो एक उच्च न्यायालय बनने के लिए जो क्वालिफिकेशन चाहिए होता है वही किसी मतलब न्यायाधीश के लिए भी वही क्वालिफिकेशन होता है, ठीक है। और महाधिवक्ता राज्यपाल द्वारा सौंपे गए विधि संबंधित विषयों पर राज्य सरकार को सलाह दे सकता है। और अनुच्छेद एक सौ सतहत्तर जो है, अनुच्छेद एक सौ सतहत्तर ये कहता है कि महाधिवक्ता और राज्य के मंत्रियों के सदनों में अधिकार से संबंधित प्रावधानों का विषय है ये, ठीक है। अगला देखते हैं हम दो नंबर प्रश्न। दो नंबर प्रश्न कह रहा है कि लोकसभा का कार्यकाल कितनी बार छः वर्ष का कर दिया गया था? तो देखिए, लोकसभा का जो कार्यकाल है वो एक बार मात्र पाँच पाँच वर्ष के स्थान पे छः वर्ष कर दिया गया था। वैसे नॉर्मली पाँच वर्ष का होता है, लेकिन एक बार एक ही बार जो किया गया वो छः वर्ष के लिए किया गया। पांचवी लोकसभा कब? पांचवी लोकसभा में जो है उन्नीस सौ इकहत्तर में ऐसा हुआ था। पांचवी लोकसभा था उन्नीस सौ इकहत्तर में, और छठवीं लोकसभा का चुनाव उन्नीस सौ छिहत्तर में के बजाय उन्नीस सौ सतहत्तर में हुआ था। छठी लोकसभा का चुनाव होना था उन्नीस सौ छिहत्तर में, जो कि उन्नीस सौ सतहत्तर में हुआ, ठीक है, और यही टल गया था। और लोकसभा संसद का प्रथम या निम्न सदन होता है जिसका संचालन करने के लिए अध्यक्ष होता है। और लोकसभा का जो कार्यकाल होता है दोस्तों वो सामान्यतः पाँच वर्ष का ही होता है, ठीक है। आगे देखते हैं तीन नंबर। तीन नंबर प्रश्न है कि सरकारिया आयोग का गठन किस वर्ष, सॉरी, सरकारिया आयोग का गठन किस विषय पर रिपोर्ट देने के लिए किया गया था? तो सरकारिया आयोग का जो विषय है दोस्तों ये केंद्र राज्य संबंध पर सरकारिया आयोग का गठन किया गया था, केंद्र और राज्य के संबंध पर। भगवान सहायक समिति भी केंद्र और राज्य के लिए बनाया गया था। भगवान सहायक समिति का भी संबंध जो है वो केंद्र और राज्य से ही संबंधित है, जो उन्नीस सौ इकहत्तर में आया था। साथ में सरकारिया आयोग का जो गठन है वो जून उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में किया गया था, जून उन्नीस सौ तिरासी में।
तमिलनाडु सरकार ने केंद्र राज्य संबंध पर राजमन्नार समिति का गठन किया था। और बाबरी मस्जिद पर इब्राहिम सॉरी बाबरी मस्जिद पर लिब्राहम आयोग का गठन किया गया था, लिब्राहम आयोग का बाबरी मस्जिद पर। और एम एम पुंछी आयोग की बात करें तो ये 2007 में आता है और ये भी केंद्र और राज्य के संबंध में अध्ययन करने के लिए आता है, ठीक है। तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। चार नंबर प्रश्न देखिए, अल्प विकसित देशों में गरीबी का मुख्य कारण है। तो अल्प विकसित देशों में गरीबी का मुख्य कारण है आय की असामान्यता। आय की असामान्यता इज द करेक्ट आंसर. वर्तमान में भारत में निर्धनता रेखा या फिर गरीबी रेखा का निर्धारण जो होता है वो नीति आयोग के द्वारा होता है। किसके द्वारा? नीति आयोग के द्वारा। और वर्तमान में नीति आयोग के जो सीईओ हैं कौन है? परमेश्वर अय्यर है। और उपाध्यक्ष कौन है? सुमन बेरी। और इससे पहले अगर पूछे कि नीति आयोग के हेड कौन होता है तो याद रखिएगा कि प्रधानमंत्री जो होते हैं वो खुद इसके हेड होते हैं, ठीक है। अगला पाँच नंबर प्रश्न है कि स्वतंत्र भारत स्वतंत्र भारत में देश की प्रथम औद्योगिक नीति की घोषणा किस वर्ष की गई? तो स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात देश की प्रथम औद्योगिक नीति की घोषणा 6 अप्रैल 1948 ईस्वी को तत्कालीन केंद्रीय उद्योग मंत्री डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी के द्वारा की गई थी। तो तत्कालीन उस टाइम के जो उद्योग मंत्री थे श्यामा प्रसाद मुखर्जी, उनके द्वारा 6 अप्रैल 1948 को किया गया। और 30 अप्रैल 1956 को देश में द्वितीय औद्योगिक नीति की घोषणा की गई थी। 30 अप्रैल 1956 को द्वितीय औद्योगिक नीति की घोषणा की गई थी। उसके बाद भारत सरकार द्वारा 24 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे को उन्नीस सौ इक्यानवे को औद्योगिक क्षेत्र में उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण वैश्वीकरण की नीति की घोषणा की गई थी। और द्वितीय औद्योगिक नीति को भारत में औद्योगिक क्षेत्र का लघु संविधान भी कहा गया, द्वितीय औद्योगिक क्षेत्र को। तो ऑप्शन इसका बी करेक्ट आंसर हो गया। छठा नंबर प्रश्न देखते हैं। छठा नंबर प्रश्न कह रहा है कि डैश के बाद अवधि के दौरान खाद्यान्नों विशेषतः गेहूँ के उत्पादन में बहुत वृद्धि हुई थी। तो इस प्रश्न का आंसर है 1966। कह रहा है कि 1966 ईस्वी के बाद की अवधि के दौरान खाद्यान्नों में विशेषतः गेहूँ के उत्पादन में बहुत वृद्धि हुई थी। किसके उत्पादन में? गेहूँ के उत्पादन में 1966 के बाद। हरित क्रांति का प्रारंभ जो है वो 1966 से उन्नीस सौ सड़सठ में माना जाता है और हरित क्रांति का सर्वाधिक सकारात्मक प्रभाव जो है वो गेहूँ पर ही पड़ा था, जिसका पैदावार में 500 परसेंट की वृद्धि हुई थी, 500 परसेंट की। सात नंबर प्रश्न देखिए। सात नंबर प्रश्न कह रहा है कि पद फोर्थ स्टेट संबंधित है। तो पद फोर्थ स्टेट संबंधित है किससे? ये प्रेस से संबंधित है, प्रेस से संबंधित है ये शब्द। लोकतंत्र के तीन स्तंभ, विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका, ये तीन स्तंभ होते हैं। और फोर्थ स्तंभ अपना होता है प्रेस। अगर हम बात करें चौथा स्तंभ किसको माना जाता है? न्यूज प्रेस को ही माना जाता है, ठीक है। और प्रेस की स्वतंत्रता जो है हमारे संविधान का 19 के एक में निहित है।
विधायिका कार्य विधि या कानून बनाना है। कार्यपालिका का काम क्या है? विधायिका द्वारा बनाए गए कानून का संचालन संचालन करना, मतलब उसका देखरेख करना। और न्यायपालिका यह देखता है कि कानून जो बनाया गया है वो संविधान की सम्मत है या नहीं। और प्रेस विधायिका और कार्यपालिका के कार्यों से जनता को अवगत कराता है और उसे जनमत तैयार करता है। तो ये इसका फोर्थ स्तंभ क्या हो गया? प्रेस हो गया। तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो गया। आठ नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस कोटि के कामगारों को खेतिहर कहा जाता है? तो दूसरे जमीन की पर, दूसरे के जमीन पर खेती करता है तो उस तरह के कामगारों को खेतिहर कहा जाता है, जो दूसरे की जमीन पर खेती करता है। ऑप्शन सी। भारतीय जनगणना विभाग के अनुसार अगर हम बात करें तो इसको जो है वर्कर्स को दो श्रेणी में बांटा गया है। एक मुख्य श्रमिक बांटा गया है, मुख्य श्रमिक जिसको हम कामगार बोलते हैं, और दूसरा होता है मार्जिनल वर्कर्स यानी कि सीमांत श्रमिक, जो श्रमिक वर्ष में एक सौ तिरासी दिन से काम करता है और उसे सीमांत श्रमिक कहते हैं। और जो व्यक्ति एक सौ तिरासी दिन से अधिक किसी काम को संलग्न करता है उसे मुख्य श्रमिक कहते हैं, यानी मेन वर्कर्स कहते हैं। तो समझ गए हैं, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो गया। नौ नंबर प्रश्न देखिए, आईएसटी तथा Indian standard sorry international standard time and GMT में समय अंतराल क्या है? तो भारत अपने मानक समय का निर्धारण साढ़े बेरासी डिग्री पूर्वी देशांतर से करता है, जो इलाहाबाद के नैनी से गुजरती है, जिसे हम लोग इंडियन स्टैंडर्ड टाइम कहते हैं। क्या कहते हैं? इंडियन स्टैंडर्ड टाइम कहते हैं। और जीएमटी जो होता है साढ़े पाँच घंटा आगे होता है। क्या होता है? साढ़े पाँच घंटा आगे होता है। तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है। जीएमटी का मतलब होता है ग्रीन मीन टाइम। अगला प्रश्न है दस नंबर, उच्चतम न्यायालय ने किस मामले में मौलिक अधिकारों की प्रमुखता राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों से ऊपर स्थापित की? प्रश्न है कि उच्चतम न्यायालय ने किस मामले में मौलिक अधिकारों की प्रमुखता राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों से ऊपर स्थापित की है? तो इसमें अगर हम बात करें, गोलकनाथ का मामला है। गोलकनाथ, उच्चतम न्यायालय ने गोलकनाथ मामलों में मौलिक अधिकारों को प्रमुखता राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों के ऊपर स्थापित किया है। वहीं सर्वोच्च न्यायालय ने गोलकनाथ बनाम पंजाब राजवाद को 1967 के निर्णय में अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में निर्धारित प्रक्रिया से मूल अधिकार में संशोधन पर रोक लगा दिया और संसद मूल अधिकारों में संशोधन नहीं कर सकती है। तो इसलिए ऑप्शन जो है आपका एक करेक्ट हो जाएगा। अगला नंबर प्रश्न देखते हैं ग्यारह। ग्यारह नंबर प्रश्न कह रहा है कि पंजाब का शेर के रूप में कौन जाना जाता है? तो पंजाब का शेर लाला लाजपत राय को कहा जाता है। लाला लाजपत राय को पंजाब का शेर कहा जाता है। लाला लाजपत राय जो थे वो बाल गंगाधर तिलक और बिपिन चंद्र पाल को भारत में गरम दल में गरम दल के त्रिमूर्ति कहा करते थे। और लाला लाजपत राय 1920 में स्थापित All India Trade Union Congress के प्रथम अध्यक्ष थे।
ठीक है, और 30 अक्टूबर 1928 को लाहौर में साइमन कमीशन के विरुद्ध प्रदर्शन करते हुए जब पुलिस ने लाठीचार्ज की इन पर, तो लाला लाजपत राय को बुरी तरह घायल हो गए और फाइनली वो 17 नवंबर 1928 ईस्वी को उनकी मृत्यु हो जाती है, लाला लाजपत राय की। फिर साइमन कमीशन जो है वो 3 फरवरी 1928 ईस्वी को भारत आता है, जिसे कि व्हाइट मैन कमीशन भी कहते हैं। किसको? साइमन कमीशन को व्हाइट मैन कमीशन कहा जाता है। बारह नंबर प्रश्न है कि संविधान में मौलिक कर्तव्यों को डैश के द्वारा शामिल किया गया है। तो देखिए, संविधान में जो मौलिक कर्तव्य है उसको बयालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा 1976 ईस्वी के अंतर्गत जोड़ा गया है। बयालीसवां संविधान संशोधन 1976, इसके अंतर्गत हमारे संविधान में 10 मौलिक कर्तव्य को भाग चार के क और अनुच्छेद इक्यावन के क के अंतर्गत जोड़ा गया है। और वर्तमान में हमारे संविधान में ग्यारह मूल कर्तव्य है। कितने हैं? ग्यारह मूल मौलिक कर्तव्य हैं। वहीं छियासीवां संविधान संशोधन 2002 के द्वारा जो है 2002 के द्वारा ग्यारहवें मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया था। और मौलिक कर्तव्य जो है वो संविधान में स्वर्ण सिंह समिति के रिपोर्ट पर जोड़ा गया था। और भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य जो है ये रूस से लिया गया है। कहाँ से? रूस से लिया गया है। अगला प्रश्न है तेरह नंबर, लोकसभा में विश्वास प्रस्ताव विश्वास प्रस्ताव प्रस्तुत करने के लिए कम से कम कितने सदस्यों का समर्थन चाहिए? तो लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव प्रस्तुत करने के लिए कम से कम 50 परसेंट पचास पचास सदस्यों का समर्थन चाहिए। और अविश्वास प्रस्ताव सदन में विपक्षी दल के किसी भी सदस्य के द्वारा लाया जा सकता है। तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है। चौदह नंबर प्रश्न है कि भारत में उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में नियुक्ति के लिए निम्नलिखित में से कौन सा अर्हता अनिवार्य नहीं है? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। भारत में उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में नियुक्ति के नियुक्ति के लिए आयु कम से कम 35 वर्ष होना चाहिए, यह अर्हता अनिवार्य नहीं है। Option B is the correct answer. उच्चतम न्यायालय या फिर उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की न्यूनतम आयु निर्धारित जो है नहीं है। और भारतीय संविधान का एक आर्टिकल 124 से लेकर आर्टिकल 127 के मध्य उच्चतम न्यायालय संबंधित प्रावधान दिया गया है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 214 से 232 के मध्य उच्च न्यायालय संबंधित प्रावधान है। और उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के लिए योग्यताएं जो है उसमें पहली योग्यता है कि वो भारत का नागरिक हो, दूसरा कि कम से कम वह 10 वर्ष तक न्यायिक पद धारण कर चुका हो अथवा किसी उच्च न्यायालय में एक से अधिक उच्च न्यायालय में लगातार 10 वर्ष तक या या फिर 10 वर्ष अधिकतम जो है वो वह काम कर चुका हो। तो इस प्रश्न का आंसर जो है आपका बी हो जाएगा। अगला है पंद्रह नंबर, आर्य का भारत में, आर्य का भारत में प्रथम अस्थायी आवास था। तो आर्य का भारत में प्रथम जो अस्थायी आवास था वो था पंजाब। आर्य का भारत में सर्वप्रथम पंजाब में अस्थायी आवास था। आर्य सर्वप्रथम पंजाब एवं अफगानिस्तान में आकर निवास किया और मैक्समूलर ने आर्यों का मूल निवास स्थान मध्य एशिया को माना था। आर्य के द्वारा निर्मित सभ्यता वैदिक सभ्यता कहलाती है और यह एक ग्रामीण सभ्यता थी। इनकी जो भाषा थी वो संस्कृति थी और आर्य शब्द का वास्तविक जो वास्तविक अर्थ होता है वो भाषा को इंगित करता है, भाषा समूह को इंगित करता है। ठीक है, सोलह नंबर प्रश्न देखते हैं। उपनिषद पुस्तक है डैश पर। तो उपनिषद पुस्तक जो है ये दर्शन पर आधारित है। उपनिषद की संख्या कितनी है? 108 है, जिनमें तेरह मूलभूत उपनिषद की श्रेणी में रखा गया है। इसमें यज्ञ से जुड़े दार्शनिक विचार, आत्मा, ब्रह्मा आदि की व्याख्या की गई है और उपनिषद का अर्थ होता है निष्ठापूर्वक पास बैठना, गुरु के शिष्य से भी कह सकते हैं। तो ऑप्शन आपका सी करेक्ट आंसर हो गया। सत्रह नंबर प्रश्न है कि नेसेट किस देश की संसद का नाम है? नेसेट जो है ये इजराइल देश की संसद का नाम है। मंगोलिया की संसद का क्या नाम है? The state great Khural. The state great Khural ये मंगोलिया का है। ताइवान की संसद का नाम युआन है, युआन। और स्पेन की संसद का नाम कार्टेस है। अगला प्रश्न देखते हैं अठारह नंबर। अठारह नंबर प्रश्न कह रहा है कि केंद्रीय योजना के मसौदे को अंततः कौन सम्मिलित करता है? तो राष्ट्रीय विकास परिषद जो है वो केंद्रीय योजना के मसौदे को अंततः अनुमोदित करता है। ऑप्शन बी राष्ट्रीय विकास परिषद। एक जनवरी 2015 को मंत्रिमंडल के एक प्रस्ताव के तहत एक नई संस्था नीति आयोग का गठन होता है, जो अब योजना आयोग का स्थान ले लिया है और केंद्रीय योजनाओं में भावी स्वरूप आदि के संबंध में यह आयोग सरकार को सलाह देती है। नीति आयोग की संरचना में प्रधानमंत्री इसके पदेन अध्यक्ष होते हैं। तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है उन्नीस नंबर। उन्नीस नंबर प्रश्न कह रहा है कि कोई अर्थव्यवस्था टेक ऑफ अर्थव्यवस्था में होती है जब, तो कोई अर्थव्यवस्था टेक ऑफ अर्थव्यवस्था में तब होती है जब स्थैतिक विकास प्रारंभ हो। Option number D. Take off model को 1960 ईस्वी में अपनी पुस्तक स्टेज ऑफ इकोनॉमिक ग्रोथ में अमेरिकी अर्थशास्त्री वॉल्ट व्हिटमैन रोस्टोव ने दिया था। और यह मॉडल बताता है कि आर्थिक विकास पांच बुनियादी चरणों में होता है। टेक ऑफ अवस्था आर्थिक विकास के प्राथमिक चरण को प्रदर्शित करता है और किसी अल्प विकसित देशों के विकासशील अर्थव्यवस्था की ओर बढ़ने के लिए पूंजी निवेश महत्वपूर्ण कारक है। बीस नंबर प्रश्न है कि विश्व खुशहाली रिपोर्ट 2022 में भारत का स्थान क्या है? तो विश्व खुशहाली रिपोर्ट 2022 में भारत का स्थान एक सौ छत्तीसवां है, एक सौ छत्तीसवां।
इक्कीस नंबर प्रश्न है कि यूरोप तथा अफ्रीका को कौन सी जल संधि पृथक करती है? तो यूरोप तथा अफ्रीका को जिब्राल्टर जल संधि पृथक करती है। जिब्राल्टर जिब्राल्टर जल संधि जो है ये भूमध्य सागर को अटलांटिक महासागर से जोड़ती है और जिब्राल्टर जल संधि यूरोपीय देश स्पेन और अफ्रीकी देश मोरक्को के मध्य स्थित है। वहीं अगर हम बेरिंग जल संधि की बात करें तो बेरिंग जल संधि बेरिंग सागर एवं चुक्सी सागर को जोड़ती है तथा अलास्का तथा रूस को अलग करती है, अलास्का और रूस को अलग करती है। उसके बाद अगर पाक जल संधि की बात करें तो ये मन्नार की खाड़ी और बंगाल की खाड़ी को जोड़ती है और भारत श्रीलंका को अलग करती है। अगला प्रश्न है 22 नंबर, विश्व पर्यावरण दिवस 2022 का थीम क्या है? तो विश्व पर्यावरण दिवस 2022 का थीम था only one earth, option number B. तेईस नंबर प्रश्न है कि किस राष्ट्रकूट शासक ने एलोरा के पर्वतों को कटवाकर प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण करवाया था? तो राष्ट्रकूट के शासक जो कृष्ण प्रथम थे, राष्ट्रकूट वंश के शासक कृष्ण प्रथम जो थे, इन्होंने एलोरा के पर्वतों को काटकर प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण करवाया था। और राष्ट्रकूट वंश की जो स्थापना है वो पाँच सौ तिरपन ईस्वी में दंती दुर्ग ने किया था, जिसकी राजधानी मानखेत या फिर मालखंड को अपनी राजधानी बनाया था। और राष्ट्रकूट वंश के जो प्रमुख शासक थे उसमें कृष्ण प्रथम, ध्रुव, गोविंद तृतीय, अमोघवर्ष, कृष्ण द्वितीय, इंद्र द्वितीय और कृष्ण तृतीय, ये सभी जो थे ये राष्ट्रकूट वंश के प्रमुख शासक थे। वहीं एलोरा एवं एलिफेंटा जो महाराष्ट्र में है उसे गुहा मंदिर और कलाकृतियों का निर्माण राष्ट्रकूटों के समय में हुआ था। एलोरा में चौंतीस शैलकृति गुफाएं हैं और इसमें एक से जो बारह तक है वो बौद्ध से है, तेरह से उनतीस आपके हिंदू के लिए है और तीस से चौंतीस जैन के लिए है। तो इसमें बौद्ध, जैन और हिंदू इस तीनों से संबंधित ये मंदिर है, तो इसे भी याद रखिएगा। अगला प्रश्न है चौबीस नंबर। चौबीस नंबर प्रश्न कह रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस 8 सितंबर को मनाया जाता है। 8 सितंबर को। 16 सितंबर को विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है। 27 सितंबर को विश्व पर्यटन दिवस के रूप में मनाते हैं। और 6 सितंबर की बात करें तो 1 से 7 सितंबर जो है, 1 से 7 सितंबर इसे राष्ट्रीय पोषण सप्ताह मनाया जाता है, 1 से 7 सितंबर। तो ऑप्शन आपका जो करेक्ट हो गया वो सी हो गया। 25 नंबर प्रश्न है कि भारत की पंचवर्षीय योजना में प्रचलित योजनाओं के आधार पर तैयार की गई केंद्रीकृत आर्थिक और सामाजिक विकास कार्यक्रम थी। तो भारत की जो पंचवर्षीय योजना है इसे यूएसएसआर में प्रचलित योजनाओं के आधार पर तैयार की गई केंद्रीकृत आर्थिक और सामाजिक विकास कार्यक्रम थी। Option number B. अगर हम भारत में योजना आयोग की स्थापना की बात करें तो ये 15 मार्च 1950 को भारत में योजना आयोग का गठन होता है। पहली पंचवर्षीय योजना का समय था उन्नीस सौ इक्यावन।
और भारत में वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर 2017 के दौरान कुल 12 पंचवर्षीय योजनाएं चलाई गई और 1 जनवरी 2005 में योजना आयोग के स्थान पर जो है वो नीति आयोग का गठन किया गया। 26 नंबर प्रश्न है कि रेणुकूट किस उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? तो रेणुकूट एल्युमिनियम उद्योग के लिए प्रसिद्ध है, एल्युमिनियम उद्योग के लिए। रेणुकूट उत्तर प्रदेश में है और यह जो है हिंडाल्को कंपनी है, रेणुकूट हिंडाल्को कंपनी है। इसमें बालको, नालको, हिंडाल्को, इंडाल्को, मालको और वेदांता ये सभी भारत में एल्युमिनियम कंपनी है। और भारत में एल्युमिनियम का पहला कारखाना उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में पश्चिम बंगाल के आसनसोल के निकट जेके नगर में स्थापित किया गया था उन्नीस सौ सैंतीस में। 27 नंबर प्रश्न है कि सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित स्थल लोथल कहाँ है? तो सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित स्थल लोथल जो है ये गुजरात में स्थित है और यह गुजरात में भोगवा नदी के किनारे स्थित है। आगे देखते हैं 28 नंबर, गुजरात में सैनिक सफलता प्राप्त करने वाला पहला मुगल शासक कौन था? तो गुजरात में सैनिक सफलता प्राप्त करने वाला पहला मुगल शासक हुमायूं था, ऑप्शन नंबर बी। हुमायूं ने गुजरात के शासक बहादुर शाह को हराया था और अकबर ने 1572 ईस्वी में गुजरात विजय किया था, जिसके उपलक्ष्य में बुलंद दरवाजा का निर्माण भी करवाया था। अगला प्रश्न है 29 नंबर, दंत का मंदिर कहाँ है? तो दांत का मंदिर जो है ये श्रीलंका में स्थित है। कहाँ पे? श्रीलंका में। श्री दलदा मालीगांव, मालीगांव या पवित्र दंत अवशेष का मंदिर श्रीलंका के शहर कैंडी में स्थित एक बौद्ध मंदिर है। कैंडी के पूर्व राजधानी के शाही महल परिसर में स्थित इस मंदिर में महात्मा बुद्ध के दांत रखे गए हैं और यूनेस्को ने दांत का मंदिर को विश्व विरासत स्थल घोषित किया है। कैंडी के पेराहेरा उत्सव, कैंडी में जो है पेराहेरा उत्सव मनाया जाता है और दांत माता का मंदिर जयपुर के जम्मा रामगढ़ में स्थित है। जम्मा, जम्मा रामगढ़ में स्थित है, रामगढ़, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं 30 नंबर, किस वंश के शासक को हुनों के आक्रमणों का सामना करना पड़ा? तो गुप्त वंश के जो शासक थे, गुप्त वंश के शासक को हुनों के आक्रमण का सामना करना पड़ा था और हुनों ने 455 ईस्वी में भारत में पहला आक्रमण किया था, जिन्होंने तत्कालीन गुप्त सम्राट स्कंदगुप्त ने भारत से खदेड़ कर बाहर कर दिया था और हुनों पर विजय के उपलक्ष्य में स्कंदगुप्त ने विष्णु स्तंभ का निर्माण करवाया था। 31 नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित बाघ आरक्षित क्षेत्रों में क्रांतिक बाघ आवास के अंतर्गत सबसे बड़ा क्षेत्र किसके पास है? तो देखिए बाघ बाघ आरक्षित क्षेत्रों में क्रांतिक बाघ आवास के अंतर्गत सबसे बड़ा क्षेत्र नागार्जुन सागर श्रीशैलम के पास है, ऑप्शन नंबर डी।
भारत का प्रथम tiger tiger reserve Jim Corbett national park है और जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क जो है अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में टाइगर रिजर्व प्रोजेक्ट की शुरुआत होती है और भारत में वर्तमान में 53 टाइगर रिजर्व है और भारत में विश्व का सर्वाधिक बाघ पाया जाता है भारत में और विश्व में एकमात्र टाइगर रिजर्व वाल्मीकि बाल, बिहार में एकमात्र टाइगर रिजर्व है जिसका नाम है वाल्मीकि टाइगर रिजर्व, जो कि बिहार का एकमात्र टाइगर रिजर्व है। अगला प्रश्न है बत्तीस नंबर, कांग्रेस के एकमात्र प्रतिनिधि की हैसियत से गांधी जी निम्नलिखित में से किस एक में उपस्थित हुए? तो महात्मा गांधी कांग्रेस के एकमात्र प्रतिनिधि की हैसियत से द्वितीय गोलमेज सम्मेलन जो 1931 में हुआ था उसमें उपस्थित हुए थे, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन। आगे देखते हैं तैंतीस नंबर प्रश्न। तैंतीस नंबर प्रश्न कह रहा है कि नीलगिरी पर्वत भारत के किस राज्य में स्थित है? तो नीलगिरी पर्वत भारत के तमिलनाडु राज्य में है और नीलगिरी पर्वत की पहाड़ी तमिलनाडु में है जो एक ब्लॉक पर्वत है। इसकी ऊंचाई, इसकी सबसे ऊंची चोटी कौन है? दोदा बेटा इसकी सबसे ऊंची चोटी है जो कि दक्षिण भारत की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है। और उटकमंड इसी पहाड़ी पर है, उटकमंड। अन्नामलाई की अगर हम बात करें तो ये पहाड़, ये अन्नामलाई की पहाड़ी पर स्थित दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी अनाईमुडी है। चौंतीस नंबर प्रश्न है कि भारत और पाकिस्तान के बीच शिमला समझौता किस वर्ष हस्ताक्षर किए गए थे? तो भारत और पाकिस्तान के बीच शिमला समझौता पर हस्ताक्षर 1972 में हुआ था, 1972 में। 1971 में जो है जब भारत और पाक के बीच युद्ध हुआ था तो उसमें भारत के शिमला में 2 जुलाई 1972 में एक संधि पर हस्ताक्षर हुआ था और इसी इसी समझौता को शिमला समझौता के नाम से जाना जाता है। तो 1972 इसका जो है वो करेक्ट आंसर है। पैंतीस नंबर प्रश्न है, तलवंडी जो कि वर्तमान में पाकिस्तान में है, किससे संबंध किससे संबंधित पवित्र स्थान है? तो तलवंडी जो है ये सिख धर्म के प्रवर्तक गुरु नानक का जन्म तलवंडी में ही हुआ था, गुरु नानक का। Option number C correct answer है, जो अब ननकाना साहिब के नाम से विख्यात है और सिख संप्रदाय की स्थापना का श्रेय गुरु नानक को ही जाता है। गुरु नानक जो, गुरु नानक के जो अनुयायी होते थे वो सिख कहलाए। अगला प्रश्न है थर्टी सिक्स नंबर, आर्य समाज की स्थापना कहाँ हुई? तो आर्य समाज की स्थापना 1875 ईस्वी में बॉम्बे में स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा किया गया था। बॉम्बे में दयानंद सरस्वती के द्वारा। दयानंद सरस्वती के बचपन का नाम मूलशंकर था और इनके गुरु स्वामी विरजानंद थे। कौन थे? विरजानंद। आगे देखते हैं सैंतीस नंबर प्रश्न, संसार का सबसे बड़ा गर्म स्थल, सब संसार का सबसे बड़ा गर्म मरुस्थल कौन है? तो संसार का सबसे बड़ा गर्म मरुस्थल सहारा मरुस्थल है, सहारा। Option number A.
और सहारा मरु इसका क्षेत्रफल जो है वो चौरासी चौरासी लाख किलोमीटर, सॉरी, चौरासी हजार वर्ग किलोमीटर है। और गोबी मरुस्थल एशिया के सबसे बड़ा है और शीत मरुस्थल है। विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल सहारा है और थार मरुस्थल जो है ये भारत पाकिस्तान में फैला हुआ है। थार मरुस्थल का लगभग अगर हम बात करें तो दो लाख साठ हजार वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। और ये चौरासी लाख में कौन था? तो चौरासी लाख की अगर हम बात करें तो ये संसार का सबसे बड़ा जो गर्म मरुस्थल सहारा मरुस्थल है ये फैला हुआ है चौरासी लाख वर्ग किलोमीटर में। ठीक है, अगला देखते हैं अड़तीस नंबर प्रश्न। अड़तीस नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन भारत की संसद का भाग नहीं है? तो भारत की संसद का भाग नहीं है वो है मंत्रिपरिषद, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है उनचालीस नंबर, भारत में शकों के प्रभुत्व को नष्ट करने वाला शासक कौन था? तो भारत में शकों के प्रभुत्व को नष्ट करने वाला शासक चंद्रगुप्त द्वितीय था, चंद्रगुप्त द्वितीय, ऑप्शन नंबर डी। 388 एडी में चंद्रगुप्त मौर्य ने भारत में अंतिम शक शासक रुद्र सिंह तृतीय की हत्या कर दी थी और शकों को पराजित करने के कारण चंद्रगुप्त द्वितीय को साकरी भी कहा गया है, साकरी कहा गया है चंद्रगुप्त द्वितीय को। और शकों पर विजय प्राप्त करने के उपलक्ष्य में चंद्रगुप्त द्वितीय ने चांदी के सिक्के भी चलाए थे और शकों को हराने के बाद चंद्रगुप्त द्वितीय ने विक्रमादित्य की उपाधि धारण किया था और मेहरौली स्तंभ लेख में राजा चंद्र अंकित हैं, इसकी पहचान चंद्रगुप्त द्वितीय ने की थी। अगला है चालीस नंबर प्रश्न। चालीस नंबर प्रश्न कह रहा है कि सर्वाधिक महत्वपूर्ण ब्राह्मण ग्रंथ है। तो शतपथ जो है वो शतपथ जो है वो सर्वाधिक महत्वपूर्ण ब्राह्मण ग्रंथ है, शतपथ। शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ में राजा विदेह और उनकी पुरो, उनके पुरोहित गौतम राहुगण के द्वारा आर्य सभ्यता के विस्तार की चर्चा की गई है। और शतपथ ब्राह्मण में ही गंधार, कुरु, पंचाल, कौशल, विदेह ये सभी राजाओं का उल्लेख जो है मिलता है। और शतपथ ब्राह्मण में ही स्त्री को पुरुष की अर्धांगिनी भी कहा गया है। इकतालीस नंबर प्रश्न है कि सूरत में अंग्रेजों को फैक्ट्री खोलने की आज्ञा देने के लिए फरमान जारी करने वाला पहला मुगल सम्राट कौन था? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा आपका Jahangir, option number B. Surat में अंग्रेजों को फैक्ट्री खोलने का आज्ञा देने, फरमान जारी करने वाला पहला मुगल शासक जहांगीर था। अंग्रेज की भारत में प्रथम व्यापारिक कोठी फैक्ट्री जो है सूरत में 1608 में खोली गई थी। अगला प्रश्न है बयालीस नंबर। बयालीस नंबर प्रश्न कह रहा है कि स्वर्ण ट्रांस यानी कि रिजर्व ट्रांस निर्दिष्ट करता है। तो स्वर्ण ट्रांस यानी कि रिजर्व ट्रांस जो आईएमएफ के द्वारा इसके सदस्यों को प्रदत्त एक साख प्रणाली को निर्दिष्ट करता है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आईएमएफ के द्वारा इसके सदस्यों को प्राप्त एक साख प्रणाली को कहते हैं। तैंतालीस नंबर प्रश्न है कि किस कंपनी को फीफा विश्व कप 2022 का आधिकारिक स्पॉन्सर चुना गया है? तो वाइजूज को, वाइजू कंपनी को जो है फीफा विश्व कप 2022 का आधिकारिक स्पॉन्सर चुना गया है।
चौवालीस प्रश्न है कि हैवलॉक द्वीप का नाम बदलकर क्या रखा गया? तो हैवलॉक द्वीप का नाम बदलकर जो है वो स्वराज द्वीप रखा गया, स्वराज द्वीप। हैवलॉक द्वीप का नाम बदलकर स्वराज द्वीप रखा गया है और नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने अंडमान और निकोबार द्वीप का समूह क्रमशः शहीद एवं स्वराज द्वीप के नाम पर रखे हैं। नील द्वीप को शहीद द्वीप के नाम से जानते हैं और रॉस द्वीप का नाम बदलकर सुभाष चंद्र बोस के नाम पर रखा गया है। आगे देखते हैं पैंतालीस नंबर, चौरानवेवां ऑस्कर पुरस्कार 2022 में बेस्ट एक्टर का अवार्ड किन्हें मिला है? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा बिल स्मिथ को। चौरानवेवां ऑस्कर अवार्ड 2022 जो मिला है बेस्ट एक्टर का अवार्ड वो विल स्मिथ को मिला है। छियालीस नंबर प्रश्न है कि 1944 में गांधीवादी योजना को किसने प्रतिपादित किया था? तो 1944 में गांधीवादी योजना को श्रीमन नारायण अग्रवाल ने प्रतिपादित किया था। गांधीवादी योजना विकेंद्रीकृत आर्थिक संरचना पर आधारित है और विश्व में सर्वप्रथम नियोजित अर्थव्यवस्था रूस में लागू किया गया था। अगला प्रश्न देखते हैं सैंतालीस नंबर, कोरोमंडल तट निम्नलिखित किन दो राज्यों की गृहभूमि है? तो कोरोमंडल तट की अगर हम बात करें तो ये तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश का क्षेत्र है। तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश का क्षेत्र है। कोरोमंडल तट भारतीय उपमहाद्वीप का दक्षिणी ध्रुव तट क्षेत्र है और यह पूर्वी घाट हिंद महासागर और बंगाल की खाड़ी के बीच स्थित है। अड़तालीस नंबर प्रश्न है कि भारतीय संविधान का तिहत्तरवां संविधान संशोधन के संदर्भ में निम्नलिखित कौन सा कथन सही है? तो दिया है कि इसमें पंचायतों को स्वशासन की संस्था स्वीकार किया गया, स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। और दूसरा दिया गया है कि इनमें शहरी स्थानीय सरकार को स्वशासन की संस्था स्वीकार किया गया। सही चुनना है तो केवल इसमें आपका एक ही सही स्टेटमेंट है। इसमें पंचायतों को स्वशासन की संस्था स्वीकार किया गया है और चौहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बिरानवे के द्वारा शहरी स्थानीय सरकार को स्वशासन की संस्था स्वीकार किया गया और इस संशोधन के द्वारा संविधान का भाग नौ क के तहत शहरी निकायों को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया। अब देखेंगे 49 नंबर प्रश्न को। 49 नंबर कह रहा है कि वर्ष 2022 का सरस्वती सम्मान किसे दिया गया? तो प्रोफेसर रामदरस मिश्र को जो है 2022 का सरस्वती सम्मान दिया गया। 50 नंबर प्रश्न है कि जम्मू कश्मीर और लद्दाख दो केंद्र शासित राज्य कब बने? तो जम्मू कश्मीर और लद्दाख दो केंद्र शासित राज्य 31 अक्टूबर 2019 को बना था, 31 अक्टूबर 2019 को। इक्यानवे नंबर, इक्यावन नंबर प्रश्न है कि जो पदार्थ जल के संपर्क में आने पर तत्काल कोलाइडी विलयन बना लेता है उसे कहते हैं। तो जो पदार्थ जल के संपर्क में आने पर तत्काल कोलाइडी विलयन बना लेता है उसे जलरागी कोलाइड यानी कि हाइड्रोफिलिक कोलाइड्स कहते हैं। ऑप्शन डी, जलरागी कोलाइड जल के संपर्क में आने पर तत्काल कोलाइडी विलयन बना लेता है।
बावन नंबर प्रश्न है कि बाह्य अंतरिक्ष में किसी अंतरिक्ष यात्री को आकाश दिखाई देता है। तो बाह्य अंतरिक्ष में किसी अंतरिक्ष यात्री को आकाश का काला दिखाई देता है, आकाश काला दिखाई देता है। ऐसा इसलिए होता है कि जब वस्तु क, जो वस्तु सभी रंगों को अवशोषित कर लेती है और किसी भी रंग को परावर्तित नहीं कर पाती है तो वह काला दिखाई देती है। अगला प्रश्न है तिरपन नंबर, अबिंदुकता अबिंदुकता दोष दूर करने के लिए निम्नलिखित में से किस लेंस का प्रयोग किया जाता है? तो अबिंदुकता का दोष दूर करने के लिए सिलेंडरी लेंस का प्रयोग किया जाता है, सिलेंडरी लेंस का। और दरा जरा दूरदृष्टि को दूर करने के लिए द्विफोकसी लेंस का प्रयोग किया जाता है। पचपन नंबर प्रश्न, चौवन नंबर प्रश्न है कि एक दूसरे से डी दूरी पर स्थित एम और स्मॉल एम द्रव्यमान वाली दो वस्तु के बीच लगने वाला आकर्षण बल के कारण व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो एक दूसरे से डी दूरी पर स्थित कैपिटल एम और स्मॉल एम द्रव्यमान वाले दो वस्तुओं के बीच लगने वाला आकर्षण बल उनके बीच की दूरी के वर्ग के डी स्क्वायर का बी व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो ऑप्शन जो है वो बी करेक्ट हो जाएगा। पचपन नंबर प्रश्न है कि पहले तापनिक बल्ब का आविष्कार किया था। तो पहले तापयनिक बल्ब का आविष्कार जो किया था वो किसने किया था? तो वो किया था थॉमस एडिसन ने। थॉमस एडिसन ने पहले तापयनिक बल्ब का आविष्कार थॉमस एडिसन ने किया था। गैस इंजन का आविष्कार डैमलर ने किया था, गैस इंजन का। और टाइप मशीन जो होता है उसका आविष्कार किए थे सोल्ज। लिफ्ट का आविष्कार किया था एफ जी ओटिस। और एक और थे एफ जी ट्रांसफार्मर का फैराडे था। और थर्मस फ्लास्क का डिवार, लेंस कैमरा का जींस और टायर का डनलप। तो ये अलग अलग आविष्कारक के नाम है। 56 है ट्रिटिकम एस्टिवम, इनमें से किसका वैज्ञानिक नाम है? तो ये गेहूं का नाम है, साइंटिफिक नेम है ट्रिटिकम एस्टिवम जो है ये गेहूं का वैज्ञानिक नाम है। नेक्स्ट प्रश्न है कि फॉर्मल्डिहाइड फॉर्मल्डिहाइड और पोटेशियम हाइड्रोक्साइड को गर्म करने पर हम पाते हैं। तो फॉर्मल्डिहाइड और पोटेशियम हाइड्रोक्साइड को गर्म करने पर एथिल फॉर्मेट बनता है, एथिल फॉर्मेट बनता है, ऑप्शन नंबर डी। और पोटेशियम हाइड्रोक्साइड जिसको हम लोग के ओ एच रासायनिक नाम है इसका, का उपयोग प्रयोगशाला में प्रतिकर्मक के रूप में करते हैं। 58 प्रश्न है आपका कि शरीर रचना विज्ञान का अध्ययन कहलाता है। तो शरीर के रचना विज्ञान का अध्ययन एनाटॉमी कहलाता है। क्या कहलाता है? एनाटॉमी। अगर हम बात करें कि एंजियोलॉजी किसको कहते हैं तो धमनी और जो नस का अध्ययन होता है उसको हम लोग एम एम एंजियोलॉजी कहते हैं। और अर्थोलॉजी जोड़ों के अध्ययन को कहा जाता है। पोमोलॉजी फलों का अध्ययन होता है। एंथोलॉजी पुष्पों का अध्ययन होता है, एंथोलॉजी पुष्पों का अध्ययन। जियोडेसी भूगणित का अध्ययन। और जीनोकोलॉजी जो होता है वो जीवों की जातियों के भेद का अध्ययन किया जाता है।
59 नंबर प्रश्न है कि कौन सी बीमारी सबसे तीव्र गति से फैलती है? तो प्लेग जो है वो सबसे तीव्र गति से फैलने वाली बीमारी है। प्लेग यह रोग पस्टुला जीवाणु के कारण होता है। यह रोग सर्वप्रथम चीन में देखा गया था और इस रोग का संक्रमण चूहा में पाए जाने वाला पिस्सू के कारण होता है। मलेरिया रोग प्लाज्मोडियम नामक परजीवी के कारण होता है। साठ देखिए, साठ नंबर प्रश्न है, प्लोटो प्रोटोप्लाज्मा शब्द किसने गढ़ा? तो प्रोटोप्लाज्मा शब्द का खोज जोहान इम्बेजलिस्ट पुरकेंजे ने गढ़ा था। जोहान इम्बेजलिस्ट पुरकेंजे ने। कोशिका के अंदर संपूर्ण पदार्थ जीव द्रव का बना होता है और जीव द्रव जो होता है वो साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियस, ये दो भाग में बटे होते हैं। और केंद्रक के बाहर और केंद्र के कोशिका कला के अंदर में जीव द्रव के भाग को कोशिका द्रव कहते हैं, ये भी याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि नींद न आने के लिए प्रयुक्त डॉक्टरी शब्द है। तो नींद न आने के लिए जो डॉक्टरी शब्द है वो इंसोमेनिया, क्या है? Insomnia. Option number B, inso insomnia, insomnia बोलते हैं उसको, ठीक है। और उच्च रक्तचाप वाली स्थिति में हाइपरटेंशन होता है। बासठ नंबर प्रश्न है, बासठ नंबर प्रश्न है कि यक्षमा रोग पैदा करने वाला कारक है। टीबी, यक्षमा या फिर तापेदिक, सभी इसी को कहा जाता है। यह रोग माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस नामक जीवाणु के द्वारा होता है, ऑप्शन ए। तिरसठ प्रश्न देखते हैं दोस्तों, थोड़ा सा पीडीएफ यहाँ पे प्रॉब्लम है बट आप लोग एडजस्ट कर लीजिएगा। आहार नाल के किस भाग में प्रोटीन्स का अमीनो अम्ल में निम्नीकरण होता है? तो आहार नाल के छोटी आंत में अमीनो अम्ल का निम्नीकरण होता है और छोटी आंत से स्रावित एंजाइम एरिप्सिन पॉलीपेप्टाइड को एमिनो एसिड में परिवर्तित करता है। तो ऑप्शन आपका सी करेक्ट हो जाएगा। चौंसठ नंबर प्रश्न है कि रुधिर कैंसर का दूसरा नाम क्या है? रुधिर कैंसर मतलब ब्लड कैंसर जो होता है उसका दूसरा नाम ल्यूकेमिया है, ल्यूकेमिया। और कैंसर जो होता है दोस्तों अलग अलग टाइप के होते हैं। हड-, हड्डी में जो कैंसर होता है उसको सार्कोमा बोलते हैं और लिम्फोसाइट के कैंसर को लिम्फोमा बोला जाता है, त्वचा कैंसर को मेलानोमा बोला जाता है और प्लाज्मा सेल का जो कैंसर होता है उसको माइलोमा बोलते हैं। तो ये अलग अलग कैंसर का अलग अलग नाम भी होता है। 65 देखिए कह रहा है कि चॉकलेट स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकते हैं क्योंकि उनमें मात्रा अधिक होती है। तो चॉकलेट स्वास्थ्य के लिए हानिकारक इसलिए होता है क्योंकि उसमें निकेल की मात्रा ज़्यादा होती है। और पारायुक्त जल पीने से मिनीमाता रोग भी होता है और एस्बेस्टस के रेशों से युक्त जल पीने से एस्बेस्टोसिस नामक रोग होता है और आर्सेनिक युक्त जल पीने से कैंसर का खतरा उत्पन्न होता है और फ्लोरीन युक्त जल पीने से फ्लोरोसिस रोग होता है जो दांत एवं हड्डी को प्रभावित करता है। तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो गया।
छियासठ नंबर प्रश्न है कि अतिचालक वो तत्व हैं, तो अतिचालक जो है जिसका प्रतिरोध बहुत निम्न तापमान पर लगभग शून्य हो जाता है वो तत्व को अतिचालक कहते हैं। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है। अगला देखिए 67 नंबर, एक ध्वनि तरंग की आवृत्ति 50 हर्ट्ज है और इसका तरंग दैर्ध्य 4 मीटर है, तो ध्वनि तरंग की चाल कितनी होगी? देखिए आवृत्ति बराबर दिया हुआ है 50 हर्ट्ज और तरंग दैर्ध्य दिया हुआ है 4 मीटर, तो ध्वनि तरंग का चाल क्या होता है? आवृत्ति गुने तरंग दैर्घ्य, तो 50 गुने चार बटा दो सौ मीटर पर सेकेंड, दो सौ metre per second is the correct answer. और तरंग दैर्घ्य का एसआई मात्रक मीटर होता है, इसलिए आंसर आपका 200 मीटर पर सेकेंड हो जाएगा। अड़सठ नंबर प्रश्न देखिए कि दौड़ के दौड़ के दौरान धावक का गुरुत्व केंद्र होता है, तो दौड़ के दौरान धावक का गुरुत्व केंद्र शरीर के मध्य में होता है। पृथ्वी जिस बल से किसी वस्तु को अपनी ओर आकर्षित करती है उसे गुरुत्व बल कहते हैं, इसलिए ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 69 है, रासायनिक रूप से मिल्क ऑफ मैग्नीशियम क्या होता है? तो रासायनिक रूप से milk of magnesium magnesium hydroxide होता है। Magnesium hydroxide M G bracket O H bracket का स्क्वायर, ये एम जी एस। अगला है सत्तर नंबर प्रश्न देखिए, मैग्नेलियम एक मिश्र धातु है, तो मैग्नेलियम जो है एक मिश्र धातु है एल्युमिनियम और मैग्नीशियम का, एल्युमिनियम और मैग्नीशियम का। इकहत्तर नंबर प्रश्न है, आंख का वह भाग कौन सा है जिसमें वर्णक होता तो होता है जो किसी व्यक्ति की आंखों का रंग निश्चित करता है? तो परितारिका आइरिस में उपस्थित वर्णक के आधार पर ही आंखों का रंग निश्चित करता है, परितारिका आइरिस जिसको बोलते हैं। Option C is the correct answer. और आइरिस जो होता है ये कॉर्निया के पीछे वाला भाग होता है जो एक रंगीन एवं पारदर्शक झिल्ली होता है, और कॉर्निया जो होता है वो दृष्टि पटल के सामने वाला उभरा हुआ भाग कॉर्निया कहलाता है, यह पारदर्शक होता है। और जब सुनते हैं कि नेत्र दान किया गया तो वो कॉर्निया ही किया जाता है, है ना। इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी के माध्यम से क्या देखा जाता है? तो जीवाणु और विषाणु यानी वायरस की संरचना को इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी के माध्यम से देखा जाता है, ऑप्शन बी। तिहत्तर नंबर प्रश्न है आपका, तिहत्तर नंबर प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा तत्व समूह के समान वर्ग से संबंधित है? तो देखिए वर्ग एक जो समूह ए का ए होगा ये समान वर्ग के तत्व होते हैं। इसमें हाइड्रोजन आता है, लिथियम आता है, नाइट्रोजन, फास्फोरस, रुबिडियम, सिनेडियम और एक और है, तो इसमें ऑप्शन जो हो जाएगा आपका सी हो जाएगा। चौहत्तर नंबर प्रश्न है कि वह उपकरण कौन सा है जिसमें समुद्र की गहराई को मापने के लिए ध्वनि तरंगों का प्रयोग किया जाता है? तो सोनार जो होता है उसका प्रयोग हम लोग करते हैं समुद्र की गहराई मापने के लिए ध्वनि तरंग का प्रयोग किया जाता है। और रडार जो है वो वायुयान की गति और दिशा ज्ञात करने के लिए, फैदोमीटर समुद्र की गहराई मापने के लिए और एंडोस्कोपी मानव शरीर के अंदर के भाग को देखने के लिए होता है। लास्ट एक और जीके का प्रश्न होगा आपका साइंस से, देख लेते हैं।
किसके साथ कॉस्टिक सोडा को उबालकर साबुन तैयार किया जाता है? तो वसा के साथ कास्टिक सोडा को उबालकर जो है साबुन तैयार किया जाता है वसा के साथ। और मुलायम साबुन उच्च वसा अम्लों के पोटेशियम लवण होते हैं और कड़े साबुन उच्च वसा अम्लों के सोडियम लवण होते हैं। देखिए अब आपका आता है मैथ और रीजनिंग। जैसा कि एक्सप्लेनेशन हम पीडीएफ के माध्यम से दे देते हैं, आंसर यहाँ पे हम डायरेक्ट बता देते हैं ताकि जिन लोगों को जल्दीबाजी हो अपना तो आंसर मिला लेंगे, देख भी लेंगे, और नहीं जिन लोगों को कोई नीड नहीं होगा तो कोई बात नहीं है। बाकी जीके जीएस का ही डिस्कशन इंपॉर्टेंट होता है, मैथ रीजनिंग तो बस प्रैक्टिस का चीज़ है। तो चलिए आंसर देखते हैं। 76 का आंसर आपका सी हो जाएगा, 77 का भी आंसर सी है और 78 का आंसर भी हो जाएगा बी, 79 का बी हो जाएगा, 79 का बी हो जाएगा और 80 नंबर प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा, 80 का भी बी हो जाएगा, 81 का सी हो जाएगा, सॉरी सी है, और 82 का देखेंगे भी सी हो जाएगा, सी हो जाएगा 82 का, 83 का ए है और 84 का आपका ए हो जाएगा। 85 को देखेंगे, 85 को सी, 86 का क्या हो जाएगा देख लीजिए, 86 का ए हो जाएगा और 87 का आपका हो जाएगा, 87 का डी हो जाएगा। आंकड़े अपर्याप्त है क्योंकि ए बराबर जो आपका आंसर निकल के आएगा ना, ए बराबर 25 निकल के आएगा, ठीक है, ए बराबर 25 और बी माइनस ए ज्ञात नहीं किया जा सकता है, ठीक है, और बी और ए को ज्ञात नहीं किया जा सकता है। अट्ठासी का आंसर आपका, सॉरी सतासी ना, सतासी का आंसर तो हम आपको बता दिए डी, अट्ठासी का आंसर हो जाएगा आपका सी, सी हो जाएगा और नवासी का आपका डी हो जाएगा, नब्बे का सी, इक्यानवे नंबर प्रश्न है और इक्यानवे नंबर प्रश्न का आंसर हो जाएगा बी, बिरानवे का बी आएगा, तिरानवे नंबर का भी बी आएगा, चौरानवे का क्या होगा डी हो जाएगा। पंचानवे देखते हैं, पंचानवे नंबर प्रश्न है और इसका आंसर हो जाएगा आपका डी, छियानवे का हो जाएगा बी, संतानवे का भी डी हो जाएगा और अंठानवे नंबर प्रश्न है इसका आंसर भी डी हो जाएगा, निन्यानवे का ए हो जाएगा और हंड्रेड नंबर प्रश्न है इसका आपका हो जाएगा ए, हंड्रेड वन का हो जाएगा बी, हंड्रेड टू का हो जाएगा सी, हंड्रेड थ्री का डी हो जाएगा और हंड्रेड फोर नंबर प्रश्न का आंसर ए हो जाएगा, हंड्रेड फाइव का भी आपका ए हो जाएगा, हंड्रेड सिक्स का आंसर क्या होगा तो हंड्रेड सिक्स का आंसर हो जाएगा बी। आगे देखते हैं हंड्रेड सेवन का, हंड्रेड सेवन का सी है, हंड्रेड एट का बी है, हंड्रेड नाइन का आपका हो जाएगा ए, हंड्रेड टेन का ए हो जाएगा, इलेवन का भी सी हो जाएगा, सॉरी सी होगा, और ट्वेल्व का हो जाएगा ए, थर्टीन का डी हो जाएगा, फोर्टीन का भी डी हो जाएगा और फिफ्टीन का आपका बी हो जाएगा, है ना। सिक्सटीन नंबर प्रश्न देखते हैं। सिक्सटीन नंबर प्रश्न का सी हो जाएगा, सेवनटीन का डी हो जाएगा और एटीन नंबर प्रश्न का आंसर ए हो जाएगा, नाइनटीन नंबर प्रश्न का आंसर सी हो जाएगा। ट्वेंटी ट्वेंटी को देखेंगे यहाँ पे तो ट्वेंटी का आंसर आपका सी है, इसका भी सी हो जाएगा, ट्वेंटी टू का ए हो जाएगा, ट्वेंटी थ्री का सी और ट्वेंटी फोर का आपका हो जाएगा सी, ट्वेंटी फाइव का डी हो जाएगा, ट्वेंटी सिक्स का आंसर क्या हो जाएगा, ट्वेंटी सिक्स का ए है और ट्वेंटी सेवन नंबर प्रश्न का आंसर हो जाएगा ट्वेंटी सेवन का बी, ट्वेंटी एट का हो जाएगा ए, ट्वेंटी नाइन का हो जाएगा बी, थर्टी नंबर प्रश्न का डी हो जाएगा, थर्टी वन का भी आपका ए हो जाएगा, थर्टी टू का ए हो जाएगा, थर्टी थ्री का हो जाएगा ए, थर्टी फोर का थर्टी फोर का भी ए हो जाएगा और थर्टी फाइव का बी हो जाएगा, थर्टी सिक्स का हो जाएगा सी और थर्टी सेवन का सी हो जाएगा, थर्टी एट का हो जाएगा आपका थर्टी एट का ए, थर्टी नाइन का हो जाएगा ए, फोर्टी नंबर प्रश्न का आंसर डी हो जाएगा। देख लेते हैं नीचे होगा फोर्टी का, फोर्टी का आंसर डी हो जाएगा और फोर्टी वन का ही हो जाएगा ए। फोर्टी टू, फोर्टी टू प्रश्न इधर दिया हुआ है, फोर्टी टू का क्या हो जाएगा तो फोर्टी टू का भी हो जाएगा डी, फोर्टी थ्री का हो जाएगा बी, फोर्टी फोर का हो जाएगा डी एंड फोर्टी फाइव का आपका हो जाएगा सी, फोर्टी सिक्स का क्या हो जाएगा, सॉरी फोर्टी सेवन ना, फोर्टी सिक्स का ए हो जाएगा, फोर्टी सिक्स का ए हो जाएगा और फोर्टी सेवन का डी हो जाएगा और फोर्टी एट नंबर प्रश्न का आंसर हो जाएगा आपका सी एंड फोर्टी नाइन नंबर प्रश्न का आंसर थोड़ा छोटा करते हैं, फोर्टी नाइन का देख सकते हैं, फोर्टी नाइन का आपका ए हो जाएगा और लास्ट फिफ्टी नंबर प्रश्न इसका आंसर बी हो जाएगा। तो ये आपका डेढ़ सौ प्रश्न था जो समाप्त हो गया है। उम्मीद करते हैं आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। मिलते हैं प्रैक्टिस सेट नंबर एट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।